So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे OnePlus Device में स्नैपचैट में अगर आपको इस टाइप का प्रॉब्लम आता है जिसमें लिखा रहेगा due to repeated failed attempt for other unusual activity your access to Snapchat is temporarily disable. तो बेसिकली इसका रीज़न क्या है एंड इसका सॉल्यूशन क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। जब आप लोग अपने इंस्टाग्राम, माफ़ी चाहूँगा, स्नैपचैट में आप लोग लॉगिन करते, यूज़र नेम, ईमेल आईडी डालते, पासवर्ड डालते, आप लोग अगर रॉन्ग ईमेल आईडी डालते, रॉन्ग यूज़र नेम डालते, फिर पासवर्ड डालते, तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर आप लोग काफ़ी टाइम, काफ़ी बार रॉन्ग अटेम्प्ट करेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी और उस केस में आपका जो स्नैपचैट अकाउंट है उसको टेम्परेरीली डिसेबल कर दिया जाएगा। तो देखिए, जो भी आप लोग यूज़र नेम पासवर्ड डालते हैं सही तरीके से डालिए, आपको ये एरर नहीं आएगा। और आप चाहते कि जो टेम्परेरी डिसेबल है कब तक रहेगा, तो ये 24 आवर 48 आवर तक रहेगा। उसके बाद आप लोग फिर से रीलॉगिन कर सकते और जब आप लोग रीलॉगिन करेंगे तो ध्यानपूर्वक करिएगा, फिर से दोबारा आप लोग ये गलती ना करिए वरना आपको यही प्रॉब्लम आएगी। ओके, सो आई होप आप लोगों को वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। टॉपिक इज कवर. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.